Hello friends, welcome to our new video of Yes Bank. तो फ्रेंड्स, YES BANK में हमें बहुत ही अच्छा और बहुत ही बड़ा रैली देखने को मिला है। क्या उसके पीछे के रीजंस है वो जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको सिर्फ एक सेकेंड लगेगा फ्रेंड्स मेरा चैनल सब्सक्राइब करने के लिए, लेकिन इससे मुझे बहुत बड़ी हेल्प हो जाएगी और मैं ऐसे ही लेटेस्ट ट्रेंडिंग शेयर्स के बारे में वीडियोस बना के आप लोगों तक पहुंचाता रहूँगा। तो फ्रेंड्स जल्दी से स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स 10.50 पे गया था ये शेयर। अगर आपने मेरा प्रीवियस वीडियो देखा होगा तो मैंने बोला था कि हम 10 ये बहुत बड़ा सपोर्ट मान के चलेंगे। अगर उसके नीचे जाता है ये शेयर तो डेफिनेटली हमें वेट करना चाहिए, लेकिन अगर ये 10 के आगे मतलब 10.5 और 10.9 और 11 के आगे अगर बढ़ता है तो हम इसमें पोजीशन बना सकते हैं, एक बहुत ही अच्छा रैली इसमें आ सकता है। मेरे प्रीवियस वीडियो में भी मैंने बोला है कि ऑलमोस्ट पिछले 9 महीने में 46% का जो करेक्शन है वो YES BANK में आ चुका है। तो यही पे आप देख सकते हो कि आज का सेशन जो है वो ऑलमोस्ट 13.60 का हाई बनाया है आज YES BANK ने, जो कि ऑलमोस्ट 7% होता है। और अभी सेशन जस्ट चालू हुआ है, मे बी हमें और अच्छी मूवमेंट भी देखने को मिल सकती है YES BANK में। अगर जिन्होंने भी प्रीवियस वीडियोस देख के पोजीशन बनाया होगा क्लोज टू 10 11, तो डेफिनेटली वो आज बहुत ही अच्छा प्रॉफिट होल्ड करके बैठे हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर इतना बड़ा करेक्शन आया है तो डेफिनेटली उतना अच्छा मूव भी हमें देखने को मिलेगा YES BANK में। और वही सब जो ट्रेंड चल रहा है फ़िलहाल, जिसमें हम वॉल्यूम को भी कंसिडर कर सकते हैं, बहुत ही बड़ा वॉल्यूम जो है YES BANK में फ़िलहाल ट्रेड हो रहा है। डेफिनेटली इतने सारे वॉल्यूम में जो प्रेशर क्रिएट होगा YES BANK पे, वो डेफिनेटली इसको जो है मूव कर रहा है। और अभी भी हम देख सकते हैं कि पिछले तीन ट्रेडिंग डे अगर हम कंसिडर करेंगे तो मोर देन 22% का रिटर्न इसने पिछले तीन ट्रेडिंग डे में ही दे, दे दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि अभी 13.50 हुआ था, जो कि ऑलमोस्ट 6% से भी ऊपर प्राइस है वो बना हुआ था। यहाँ पे स्क्रीन पे भी आप देख सकते हो कि 6.30% और इसने ऑलरेडी जो हाई बनाया है वो 13.60 है, जो कि 7% से भी ऊपर जाता है फ्रेंड्स। और यहाँ पे अगर हम कम्युनिटी स्टेटमेंट्स भी देखेंगे फ्रेंड्स कि किस तरीके का बाय या सेल जो है ओपिनियन है लोगों का, यहाँ पे आप देख सकते हो कि 72% लोग अभी भी बोल रहे हैं कि इसको बाय करना चाहिए और 23% सेल करना चाहिए ऐसा बोल रहे हैं, और 5% लोग सोचते हैं कि इसको होल्ड करना चाहिए लॉन्ग टर्म, ये डेफिनेटली बहुत अच्छे रिटर्न दे सकता है। और उसी के लिए यहाँ पे आप ये कमेंट्स भी देख सकते हो कि buy Yes Bank and Vodafone Idea target 25।
उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो आपकी buy and hold for two years and you can see it in three digit. जैसे कि ये फाइव परसेंट लोग है, डेफिनेटली ये जो पर्टिकुलर पर्सन ये ये इन्हीं में आता है। मैं भी हमेशा से बोलता हूँ कि YES BANK को लॉन्ग टर्म ही सोच के चलना है। शॉर्ट टर्म में इसमें अप थोड़ा बहुत up upward trend downward trend दिख सकता है। अप डाउन में आप प्रॉफिट बुक भी कर सकते हो अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए सोच रहे हो तो। तो उस तरीके से आप सोच सकते हो, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म के लिए सोचता है कोई YES BANK को लेके तो डेफिनेटली YES BANK जो है अच्छे खासे रिटर्न दे सकता है। तो यही डिटेल्स थी फ्रेंड्स जो मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेयर करना चाह रहा था। Thank you for watching this video.